इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. केटोफाइन बी क्रीम एक मिश्रित दवा है. इसका इस्तेमाल विभिन प्रकार के तवचा में फंगल इंफेक्शन का इलाज करने के लिए किया जाता है. यह संक्रमन पैदा करने वाले माइक्रो और्गनिजम के खिलाफ काम करके तवचा के संक्रमन जैसे लालिमा, सूजन, खुजली आदी को कम करता है. केटोफाइन बी क्रीम केवल बाहरी अंगों के लिए है और इसे डॉक्टर द्वारा दी गई सलाह के अनुसार इस्तेमाल किया जाना चाहिए. दवा की पतली परत को साफ और सूखे हाथों से तवचा के केवल प्रभाविक शेत्रों पर लगाया जाना चाहिए. दवा लगाने से पहले और बाद में अपने हाथों को धोएं. अगर यह आपकी आँख, नाख, मूह या योनी में चला जाता है तो पानी से धोलें. लक्षनों में सुधार आने में कुछ सप्ताह तक का समय लग सकता है, तो अपनी दवा को नियमित रूप से लेते रहें. दवा के बहतर असर को सुनिश्चित करने के लिए इलाज का कोस पूरा किया जाना चाहिए. अगर आपकी स्थिती में सुधार नहीं होता है या अधिक खराब हो जाती है, तो आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए. आम तोर पर यह एक सुरक्षित दवा होती है, हाला कि इससे दवा लगाने के स्थान पर जलन, इरिटेशन, खुजली और लालपन जैसी समस्याएं आ सकती हैं. ये साइड इफेक्ट आम तोर पर हलके और आत्मसीमित होते हैं. गंभीर साइड इफेक्ट बहुत ही कम मामलों में होते हैं. अगर आपको कोई अलजी प्रतिक्रिया, यानि की चिकते, खुजली, सूजन, सांस की कमी, आदी का अनुभव होता है, आपको डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए. इस दवा को लेने से पहले, अगर आप इसी बीमारी या किसी अन्य बीमारी के लिए अन्य दवाएं ले रहे हैं, या आपने हाल ही मिली हैं, तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में जरूर बताएं. गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इस दवा का सेवन उचित परामर्श और सावधानी के साथ करना चाहिए. अगर आपको दवा से ग्यात अलजी है, तो आपको इस दवा का इस्तिमाल करने से बचना चाहिए. आपको अपनी बीमारी के लिए एक वेकल्पिक दवा लिखने के बारे में डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए. इलाज के दौरान संक्रम तवचा वाले अंगों को स्पर्श या स्क्राच न करें क्यूंकि इससे इंफेक्शन और भी खराब हो सकती है या फैल सकती है.